नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti creation में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Cowl sleeve, जिसके लिए मैंने ये नेट फैब्रिक लिया है। आप कोई सा भी फैब्रिक ले सकते हैं, ऑर्गेन्जा फैब्रिक या जॉर्जेट फैब्रिक। मैंने नेट फैब्रिक लिया है और इसको देखिए इस तरीके से मैंने डबल फोल्ड किया और ये स्क्वायर पीस है। डबल फोल्ड करने के बाद ये मैंने twenty two by twenty two inches लिया है। इस तरीके से देखिए मैं आपको पूरा मेज़रमेंट दिखाती हूँ इसका। जितनी लंबाई है उतनी ही चौड़ाई है। डबल फोल्ड में मैंने फैब्रिक को रखा हुआ है ये इस तरीके से। अब इसको हम ट्रेंगल में फोल्ड करेंगे। इस कॉर्नर को एक कॉर्नर को दूसरे कॉर्नर से मिलाते हुए इस तरीके से रखेंगे और फिर हम इसके ऊपर मार्किंग करेंगे। तो हमें ये जितनी स्लीव चाहिए उसके अकॉर्डिंग हमें रखना है। तो मुझे टेन इंच की स्लीव चाहिए, तो सबसे पहले हमें जो हमारा आगे का मेज़रमेंट है उसको लगाएंगे। तो यहाँ पे हमारा आगे की जो स्लीव का मेज़रमेंट है इलेवन इंच है, तो मैंने यहाँ पे सिक्स इंच पे निशान लगा लिया। अब मैंने टेन इंच पे मार्क किया है और ये लाइन को सीधा करेंगे टेन इंच पे। देखिए इस तरीके से नीचे से भी टेन इंच पे मार्क कर लेंगे। अब यहाँ हम जो स्लीव का निशान लगाते हैं उसे इस तरीके से देखिए थ्री इंच पे निशान लगाते हुए जैसे हम स्लीव का निशान लगाते हैं उस तरीके से एक निशान लगाएंगे। ये मैंने मार्क कर लिया। अब टू इंच पे निशान लगाकर एक जैसे स्लीव ड्रॉ करते हैं उसी तरीके से देखिए मैंने इस तरीके से ड्रॉ कर लिया। अब हमें यहाँ ऊपर की तरफ इसमें देखना है कितना आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा ये इनफ है ट्वेल्व इंच, तो मैंने ट्वेल्व इंच पे निशान लगाया और ऊपर की तरफ ये कम से कम डेढ़ इंच फैब्रिक होना चाहिए। तो इस तरीके से अब हम इसको यहाँ से ऊपर की तरफ मिलाएंगे इस तरीके से और इसको कट करेंगे। देखिए जो हमने निशान लगाया है उसी पे हमको कट करना है। तो इस तरीके से इसको हम कट कर लेते हैं। मैं यहाँ दोनों स्लीव एक साथ कट कर रही हूँ। फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। ये देखिए हमने स्लीव कट कर ली इस तरीके से। अब हम ये दोनों अलग-अलग करेंगे।
ये मैंने दोनों को अलग कर लिया। अब यहाँ पर हम इस तरीके से प्लेट्स लगाएंगे। तो हमने नीचे की तरफ एक इंच जितना छोड़ देना है सिलाई लगाने के लिए और फिर हमें बराबर प्लेट लगाती जानी है। तो यहाँ हमें एक बराबर की प्लेट लगानी है, तो ऊपर तक हम पूरी प्लेट लगा लेंगे। तो चलिए इसको स्टिच कर लेते हैं। यहाँ देखिए हमने एक के ऊपर एक प्लेट लगा ली है, तो एक साइड हमारी ये प्लेट्स लग गई हैं। अब इन्हीं प्लेट्स को हमें दूसरी तरफ इस तरीके से लगा लेना है। जैसे कि हमने उधर लगाई उसी तरीके से सेम प्रोसेस से हमको दूसरी साइड भी लगानी है और वही जितनी हमने इस तरफ लगाई है उतनी ही लगानी है। यानी कि इस तरफ हमने फाइव प्लेट्स लगाई हैं तो हमें दूसरी तरफ भी फाइव प्लेट्स ही लगानी है और एक ही डायरेक्शन में लगानी है। तो देखिए इस तरीके से हम दूसरी तरफ भी ये प्लेट्स लगा ले रहे हैं। यहाँ ये देखिए हमारी दूसरी तरफ भी प्लेट्स लग गई हैं इसमें। अब जो हमारा ऊपर का थोड़ा सा फैब्रिक बचा है उसको भी हम एक प्लेट बना देंगे। ये वाला हिस्सा जो है इसको इस तरीके से रख के यहाँ पर सिलाई लगा देंगे तो ये भी हमारी एक प्लेट बन जाएगी। इस तरीके से देखिए हमने इसको भी बना दिया। अब यहाँ पर हमें लेस लगानी है आगे की तरफ, जो हमारी इससे मैचिंग की लेस है वही इसमें हम लगाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से इसके ऊपर हम इसको भी स्टिच कर देते हैं। तो ये देखिए हमने एक तरफ इसको स्टिच करके दूसरी साइड भी सिलाई लगा दे रहे हैं।
ये हमारी स्लीव बनकर तैयार हो चुकी है। इसी तरीके से हमने दूसरी स्लीव भी तैयार कर ली है अपनी। तो अब इसको हम ब्लाउज़ के साथ अटैच करेंगे। फिर मैं आपको इसका फाइनल लुक भी दिखाती हूँ। ये देखिए, ब्लाउज़ के साथ इसको हमें इस तरीके से बीच से रखना है और दोनों साइड जैसे कि हम नॉर्मल स्लीव लगाते हैं उसी तरीके से हम इसको भी स्टिच कर देंगे। तो दोनों स्लीव हमें इसी तरीके से अटैच कर लेनी है। फिर मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। एक स्लीव हमारी लग गई है। अब हम दूसरी स्लीव को भी उसी तरीके से लगाएंगे। दोनों स्लीव हमारी लग चुकी हैं। अब हम इसमें फिटिंग लगाएंगे। तो जैसे हम नॉर्मल स्लीव की फिटिंग लगाते हैं उसी तरीके से हम इसमें भी फिटिंग लगाएंगे। तो ये देखिए, एक साइड हमारी फिटिंग लग गई है और इसका लुक कुछ इस तरीके से आया है। ये दिखा रही हूँ मैं आपको। ये देखिए, इस तरीके से ये ये देखिए बहुत ही सुंदर सी Cowl sleeve बन के तैयार हुई है, एकदम perfect. So friends, I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं इसी तरह के एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.